Hello everyone, welcome to Quant Study. आज मैं आपके लिए फाइनली आपकी INDIAN STATES का जो लेक्चर्स हैं, जो आपकी INDIAN STATES बच गई थी, वो मैं आपके लिए लेकर आई हूँ। It's a 3-day series, okay. जब आज थर्सडे, फ्राइडे एंड सैटरडे 3 दिन आपको रेगुलर क्लास मिलेगी एट 4 PM। तो मेक श्योर कि आप इन्हें देखिए और अपनी INDIAN STATES का जो पार्ट आपका बच गया था, जो कि पहले आपका हम कवर कर रहे थे, आपके जो लेक्चर्स थे आपके ज्योग्राफी के और एंशिएंट हिस्ट्री के, उसमें आपके हर लेक्चर के लास्ट में 2 स्टेट्स जो थी वो मैं आपको पढ़ाती थी। बट जैसे जैसे हमारा सिलेबस बढ़ता गया, सिलेबस ख़त्म करने की वजह से वीडियो काफ़ी लंबी हो जाती अगर मैं इस INDIAN STATES को भी बीच में डाल देती, तो इसीलिए I decided कि इसके अब जो बाकी बच गई हुई हैं स्टेट्स इन्हें अलग से पढ़ाया जाए। देखिए हमारे ये सब टॉपिक्स हैं जो आपके जीए के लिए इम्पॉर्टेंट हैं, JKSSB class 4 की रिक्रूटमेंट के लिए, और ये आपका पार्ट जो है वो 40 मार्क्स का आएगा, ठीक है। और ये आप ये सारे लेक्चर्स कहाँ पढ़ सकते हैं, तो आप यूट्यूब की प्लेलिस्ट वाले ऑप्शन में जाकर आप JK class 4 general awareness की प्लेलिस्ट में जाइएगा, वहाँ पर आपको हर सब्जेक्ट से रिलेटेड आपको सारी वीडियोज़ अवेलेबल हो जाएंगी। तो you can go there and check कि आपको कौन सा सब्जेक्ट पढ़ना है और आप वो जाकर पढ़ सकते हैं। और अगर आपने पुरानी स्टेट्स अभी तक नहीं पढ़ी हैं तो आप या तो जाकर आप पढ़ लीजिए उन वीडियोस में। अगर आप नहीं करना चाहते हैं ऐसा तो don't worry, मैं संडे को टेलीग्राम चैनल पर ज़रूर इसकी जो कंपाइल्ड PDF है वो डालने वाली हूँ। So you can just keep that PDF in your phone, और जब आपको time मिले आप पढ़िए, आप उन्हें रिवाइज़ कीजिए एंड I hope कि वो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। तो चलिए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है या आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो आप प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एंड अलॉन्ग विद that हमारे सोशल मीडिया हैंडल्स के लिंक्स नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल हैं, आप उन्हें भी जाकर ज्वाइन कर लीजिए। टेलीग्राम पे आपको क्विजेज मिलती हैं और फेसबुक और इंस्टा पे आपको जो चैनल की अपडेट्स हैं या रिक्रूटमेंट अपडेट्स हैं वो अपडेट होती रहती हैं। सो मेक श्योर आप सोशल मीडिया हैंडल्स को भी ज्वाइन कर लीजिए। Okay, so let's start our Indian states. देखिए अभी तक आपकी 16 स्टेट्स हो गई हैं, ठीक है। और ये सब स्टेट्स जो हैं ये मैं ऑलरेडी आपको कवर करवा चुकी हूँ। अगर आपको पता हो तो हमारे इंडिया में कितनी स्टेट्स हैं, we have 28 states. पहले 29 थी बट रिसेंटली J&K जो है उसे UT का स्टेटस दे दिया गया है, तो now there are 28 states in our India. Okay, so ये आपकी 16 स्टेट्स ऑलरेडी कवर्ड हैं। सो let's move forward. मैं आपको अल्फ़ाबेटिकली करवा रही हूँ सारी स्टेट्स को, ताकि मुझे भी आसानी हो जानने में कि कौन सी स्टेट्स रह गई हैं और आपको भी पता चलता रहे कि आपने कौन कौन सी स्टेट्स पढ़ ली हैं ऑलरेडी। ओके, सो The first state for the day is Mizoram. इसकी कैपिटल है आइजवाल, ठीक है। It's known for its hills, ठीक है, तो इसे लैंड ऑफ हिल्स भी बोला जाता है। अगर आप मिजोरम की बात करें तो मिजोरम देखिए कहाँ पर है, ये जो एंड में एक टिप है, this is Mizoram, ठीक है। यहाँ पर जो मेजर रिवर्स हैं that is Barak and Dhaleshwari. And state animal जो है वो है सेराओ। स्टेट बर्ड जो है वो है Mrs Hume's pheasant. State flower जो है वो है रेड वांडा। जियोग्राफिकल इंडिकेटर भी कई बार पूछ लिया जाता है एग्जाम में, ठीक है। तो मिजो चिली यहाँ की जो है वो बहुत ही फेमस है और इसे जीआई टैग भी दिया गया है। नेशनल पार्क्स यहाँ पे है Murlen national park, Phawngpui blue mountain national park. और वाइल्ड लाइफ सैंक्चुरीज की अगर हम बात करें तो दाम्पा, ख्वांगलुंग, लेंगटेंग, टोकालो, तवी, ये सब जो हैं ये यहाँ की वाइल्ड लाइफ पार्क्स या वाइल्ड लाइफ सैंक्चुरीज हैं। और टाइगर रिजर्व जो यहाँ की बहुत फेमस है that is Dampa tiger reserve. Okay, so these are some important facts about Mizoram. So let's move forward to our next state. Our next state is Nagaland, ठीक है। तो नागालैंड आप देखिए कहाँ पर है, again a north eastern state Nagaland है। मिजोरम अगर आप ये देखें तो ये आपका जो पार्ट है पिंक वाला, that is Nagaland, ठीक है। तो नागालैंड में मेजर रिवर्स कौन सी है, धनश्री, दोयांग और दीखू। स्टेट एनिमल यहाँ का है मिथुन। स्टेट बर्ड है यहाँ का ब्लाइथ ट्रेगोपन, ठीक है। स्टेट ट्री जो है वो है आल्डर। जहाँ यहाँ के जो जियोग्राफिकल इंडिकेटर्स हैं that is Naga मिर्चा और नागा ट्री टमेटो, ठीक है। नेशनल पार्क जो यहाँ पे है वो है इंताकी नेशनल पार्क। और वाइल्ड लाइफ सैंक्चुरी जो है वो है फकीम वाइल्ड लाइफ सैंक्चुरी और Rangapahar wild life sanctuary, okay. और यहीं पे एक बहुत ही फेमस फेस्टिवल होता है जिसका नाम है हॉर्नबिल फेस्टिवल, ठीक है। It's well known in India, Hornbill festival, जहाँ पे डिफरेंट ट्राइब्स जो हैं नागालैंड के वो आके अपनी ट्राइब का कुछ भी फेमस डांस जो है वो शोकेस करते हैं, ये कुछ भी स्पेशलिटी जो उनके ट्राइब की है वो शोकेस करते हैं। सो it's a accumulation या फिर एक फेस्टिवल है जिसमें सारे ट्राइब जो हैं वो पार्टिसिपेट करते हैं और ये बहुत ही फेमस फेस्टिवल है, ठीक है। So let's move forward to our next state. Our next state is Odisha. Odisha की कैपिटल है भुवनेश्वर। अगर आप देख पा रहे हो जो मैप है उसमें, तो ओडिशा जो है वो आपकी सी के साथ कवर्ड है, ठीक है। यहाँ पर इस तो ओडिशा में बीचेस भी हैं, ठीक है। और ओडिशा में जो सबसे फेमस पुरी टेम्पल, ठीक है, सन टेम्पल, कोणार्क टेम्पल, ये सब जो है वो ओडिशा के फेमस हैं। Then state tree की अगर हम बात करें तो lotus state, sorry that is a state flower, स्टेट फ्लावर है लोटस, स्टेट बर्ड है इंडियन रोलर और स्टेट एनिमल है संभर, ठीक है। मेजर रिवर्स की अगर हम बात करें तो महानदी और ब्राह्मणी जो है वो उड़ीसा में बहती हैं। और उड़ीसा जो है वो किस लिए फेमस है? It is majorly famous for ruby और प्लैटिनम जो है, रूबी और प्लैटिनम जो है उसका अकेला अकेला रिसोर्स जो है वो कहाँ पर है? उड़ीसा में है, ठीक है। Other than that national parks की बात करें तो भीतरकनिका नेशनल पार्क और सिमलीपाल, ये दोनों बहुत इंपॉर्टेंट हैं, ये एग्जाम्स में पूछे जाते हैं, तो आप इन्हें याद रखिएगा, भीतरकनिका और सिमलीपाल, ठीक है। और टाइगर रिजर्व में भी सिमलीपाल और बायो रिजर्व में भी सिमलीपाल, ठीक है। So let's move forward to our next state. So next state is Punjab. Punjab की कैपिटल है हरियाणा। अभी आपको पता ही होगा पंजाब में फार्मर्स के प्रोटेस्ट चल रहे थे, तो ये तो ऑलरेडी हाईलाइट में है स्टेट, ठीक है। तो पंजाब, इसकी कैपिटल है हरियाणा, सॉरी चंडीगढ़। हरियाणा मेरे मुंह से इसलिए निकल गया क्योंकि हरियाणा की भी कैपिटल चंडीगढ़ होती है, ठीक है। सो एक कॉमन कैपिटल है पंजाब और हरियाणा की, सो इन दोनों की कैपिटल है चंडीगढ़। ये नोन है five land of five rivers के नाम से इसे जाना जाता है। पंजाब, पंज मीन्स फाइव और आब मीन्स रिवर्स, ठीक है। इसे ग्रेनरी ऑफ इंडिया भी बोला जाता है क्योंकि ज़्यादातर एग्रीकल्चरल प्रोड्यूस जो है, जो ग्रीन रेवोल्यूशन का सबसे ज़्यादा फ़ायदा हुआ था वो पंजाब में ही हुआ था, तो इसे ग्रेनरी की मतलब जहाँ पर सबसे ज़्यादा फसल उगती हो वो भी बोला जाता है। Largest orange producing state in India. आप कहेंगे कि ऑरेंज तो नागपुर के फेमस है, यस, बट लार्जेस्ट स्टेट जो है वो है Punjab, okay. Then major rivers जो है वो है ब्यास, सतलुज और काली, ठीक है। उसके बाद स्टेट एनिमल है ब्लैक बक, स्टेट बर्ड है बाज, स्टेट फ्लावर है मडोना लिली, ठीक है। रामसर साइट्स यहाँ पे जो हैं वो है हरिके वेटलैंड, कांजी वेटलैंड और रोपड़ वेटलैंड, ठीक है। और हिस्टोरिकल साइट्स जो है वो है यहाँ पे दो हड़प्पन साइट्स यहाँ पर हैं अवेलेबल। हड़प्पन साइट्स मैंने आपको एंशिएंट इंडिया में पढ़ाया था, अगर आपको याद नहीं है तो आप वो लेक्चर जाके देख लीजिएगा। और जलियांवाला बाग, जलियांवाला बाग मैंने आपको कहाँ पढ़ाया था? जनरल डायर ने यहाँ पर ओपन फायरिंग करवा दी थी, ठीक है। और ये आपको मॉडर्न इंडिया का एक टॉपिक पढ़ाया गया था, तो अगर आपको ये भी याद नहीं है तो आप मॉडर्न इंडिया का लेक्चर जाकर देख लीजिएगा। With this I complete my video for the day. आपको मैं डेली 4 जो स्टेट्स हैं वो ला कर दे रही हूँ, ठीक है, क्योंकि आपकी 16 स्टेट्स ऑलरेडी हो गई हैं, आपकी पीछे कितनी बच गई हुई हैं, सिर्फ 12 स्टेट्स बच गई हुई हैं। तो every day I will come with 4 states, ठीक है। I hope आपको आज का लेक्चर अच्छा लगा होगा, और अगर लगा है तो आप लाइक कर दीजिएगा, और अगर कोई सजेशन है या कुछ डाउट है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा। For now thank you so much.